हेलो नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalkss. Bigg Boss 16 से आज अब्दु का सफ़र खत्म हो गया और कल रात के एपिसोड में साजिद खान का भी सफ़र खत्म हो जाएगा। कहना गलत नहीं होगा कि एक दिन पहले जो नज़र मारी थी ना ये शालीन ने और सदी की सबसे महान महिला ने कि मंडली में से कोई नहीं जा रहा, मंडली को ऐसी नज़र लगी है कि मंडली के दो स्ट्रॉन्ग पिलर्स एकदम से ढह गए या फिर ये कहें शो से बाहर हो गए। ये देख करके ऑब्वियसली शिव इमोशनल हुआ, mcstan इमोशनल हुआ, nimrit, sumbul सब इमोशनल हो गए, बाहर फैंस भी इमोशनल हुए होंगे, लेकिन मैं रत्ती भर इमोशनल नहीं हुआ क्योंकि ये जो कुछ भी होने वाला था इसका अंदाज़ा जैसे कि शिव को अब्दु ने पहले से ही बता दिया था। और साजिद की एक्टिंग देखो, साजिद कैसे कह रहा था, मेरे को फील आ गया था, मेरे को पता चल गया था। अरे भाई साहब किसको चूरन चिपका रहा है साजिद खान। हमने भी कुछ दिन पहले ही देखा था ये, अ, फैमिली वीक के दौरान, जहां अब्दु अपने, अ, वालिद से कॉल करता, बात करता है और उसका एक लग्जूरियस विला के दर्शन हो रहे थे। वहां पर बस इतना ही दिखाया था बिग बॉस ने, आगे बहुत कुछ हुआ होगा कि भैया इस वीकेंड तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट जो है वो खत्म हो रहा है। एंड I am sure आपने बिग बॉस ने जो कहा था ना उसे ध्यान से सुना होगा, क्योंकि यहाँ पर बिग बॉस एक तरफ तो कह रहा था कि बे-, ये अब्दु जो है इसने वॉलंटरीली एग्जिट लिया है, वहीं दूसरी तरफ ये बिग बॉस कह रहा था कि अगर सामान्य रूप से ये सीजन चल रहा होता, कोई एक्सटेंशन नहीं होता, तो ये जो कुछ दिन है ना ये ग्रैंड फिनाले के दिन चल रहे होते और ये चल रहा होता फिनाले वीक। तो जाहिर तौर पर 15 जनवरी को फिनाले का टेलीकास्ट होता और फिनाले की जो शूटिंग है वो फ्राइडे सैटरडे को हो चुकी होती और उसी दिन तक इसका साजिद का और इसका अब्दु का कॉन्ट्रैक्ट था। इनफैक्ट ये कहें कि सारे ही कंटेस्टेंट का कॉन्ट्रैक्ट था, लेकिन साजिद और अब्दु ने कॉन्ट्रैक्ट को रिन्यू नहीं किया, एक्सटेंड नहीं किया। अब इस चीज़ को वॉलंटरली एग्जिट का नाम दे दिया गया और दुनिया को बना दिया गया बेवकूफ़। अब इस एपिसोड में जो घटनाक्रम घटा, इसके पहले मैं आपको थोड़ा फ्लैशबैक में लेकर के चलता हूं उन लोगों को जिन्हें लगता है कि उनके वोट्स या फिर उनके ट्रेंड से शो के ऊपर कोई असर पड़ता है, घंटा असर नहीं पड़ता। आप एक बात बताइए कि क्या अब्दु और साजिद नॉमिनेशन में आए थे? ये लोग तो नॉमिनेशन में आए भी नहीं। इनफैक्ट जब जब साजिद खान नॉमिनेशन में आया, या तो वोटिंग लाइन ही बंद हो गई या फिर उस वीक नो एलिमिनेशन अनाउंस हो गया। क्यों अनाउंस हुआ था? बिकॉज साजिद को, जैसा कि मैंने आई थिंक 11 दिसंबर को एक वीडियो डाला था मैंने, जहां पर साजिद खान का एक्सक्लूसिव कॉन्ट्रैक्ट जो कि हिंदुस्तान टाइम्स के पास पहुंच गया था, मैंने अपने वीडियो में वो सारे पॉइंट्स हाईलाइट किए थे कि साजिद का मीटू वहां पर डिस्कस नहीं होगा, साजिद का एलिमिनेशन पब्लिक वोट से होगा ही नहीं और वो टॉप 6 में आए बिना बाहर जाएगा ही नहीं। अब ये तो क्या है कि शो एक्सटेंड हो गया, अदरवाइज ये फिनाले वीक चल रहा होता और फिनाले वीक में कितने 5-6 कंटेस्टेंट ही रहते हैं, मैक्स टू मैक्स 7 रहते हैं। और अगर ये ग्रैंड फिनाले वीक चल रहा होता तो एक एलिमिनेशन तो मंडे को हो जाता, एक मिड वीक एलिमिनेशन होता। इस तरीके से यहाँ पर रूपरेखा रची गई थी, लेकिन शो हो गया एक्सटेंड। लेकिन साजिद को अपनी पिक्चर शुरू करनी है और ये जो बिग बॉस का मुकाबला है ना, ये कैसे बॉल वन से फिक्स होता है, इसके बारे में मैंने 5 सितंबर को वीडियो डाला था। और इस सीजन में क्या-क्या एक्सपेक्टेशंस हम रख सकते हैं इसके बारे में मैंने 27 सितंबर को यानी कि बिग बॉस शुरू हुआ था 2 अक्टूबर से, if I am not wrong, उसके 5 दिन पहले ही मैंने वीडियो डाला था कि कुछ लव हैशटैग बन जाएंगे और हर सीजन की तरह कलर्स की बहू या दामाद किसी एक को ट्रॉफी पकड़ा दी जाएगी और एकता कपूर आएगी अपने नागिन के लिए किसी एक लड़की को चुनने। एंड जैसा कि कुछ लोग खबर दे रहे हैं कि एकता कपूर आने वाली है, जहां पर वो प्रियंका चाहर चौधरी उर्फ जग्गा 2.0 को नागिन का या फिर ऑल्ट बालाजी के किसी वेब सीरीज का ऑफर देगी, because इसने एकता कपूर ने उल्लू वेब सीरीज में देखा होगा ना इसका जग्गा का परफॉर्मेंस, तो ये एकता कपूर का आना या फिर खैराती विनर बनाना या फिर हैशटैग लव लपाटा, ये सारी चीज़ें आपने इस सीज़न में देखी हैं। लेकिन इन्हीं चीज़ों के बारे में मैंने 27 सितंबर को अपने वीडियो में पहले ही बता दिया था, क्योंकि जब ये शीतल और ये सलमान ने अनाउंस किया था ना कि सीज़न का आगाज़ होगा, एक्सपेक्ट द अनएक्सपेक्टेड। और मेरी आदत क्या है ना कि मैं मेकर्स के या फिर होस्ट के वर्ड को पकड़ के रखता हूं और मेकर्स के उन्हीं शब्दों के आधार पर मेरा एक नजरिया बन जाता है कि चलो ठीक है, मैं इसी पॉइंट ऑफ व्यू से अब शो देखूंगा। अब क्या है ना भाई साहब कि फैंस का तो समझ में आता है क्योंकि वो जज्बाती हो जाते हैं और वो इतने ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं कि वो अपने फेवरेट के पॉइंट ऑफ व्यू से ही सारी चीज़ें देखते हैं। लेकिन वो तमाम सो कॉल्ड एक्स कंटेस्टेंट जो कि उस रियलिटी का हिस्सा बन करके आए हैं, या फिर वो तमाम यूट्यूबर्स जिनके मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर्स हैं, जिन्हें अच्छे से पता है कि बिग बॉस के अंदर कुछ भी रियल नहीं होता है, कैसे पब्लिक को बेवकूफ बनाया जाता है, लेकिन पब्लिक को अवेयर करने के बजाय वो लोग तो खुद ही पब्लिक को मिसलीड करते हैं। ये बवाल वोटिंग ट्रेंड, ये गया, ये गया, प्रियंका फैंस ने बदल दिया वोटिंग ट्रेंड। कौन सा वोटिंग ट्रेंड बदल दिया? ये लोग लगे रहे कि प्रियंका के फैंस करें श्रीजिता को वोट, कौन से वोट आए थे उसको? और ये प्रियंका जैसी फेक है ना, उसके फैंस उससे भी नेक्स्ट लेवल के फेक है। एक बॉलीवुड लाइफ ने एक रिपोर्ट पब्लिश करी है कि प्रियंका चाहर चौधरी का एक फैन तो इतना नेक्स्ट लेवल का फेक निकला कि उसने फेक सेलिब्रिटी की आईडी बना ली और उस आईडी से ट्वीट करने लगा कि देखो ये फलाना सेलिब्रिटी भी प्रियंका को सपोर्ट कर रहा है। तो जैसी वो फेक, बाहर उसके फैंस भी उससे नेक्स्ट लेवल के फेक। और ये जब पोल पट्टी में खोलता हूं ना तो उस नल्ली जग्गा के फैन आ जाते हैं, अरे भाई तुमको वही दिखती है, अरे तुम्हारा चैनल उससे ही चलता है, ये वो। और रही बात मेरे चैनल की, तो मेरा चैनल तो साल भर चलता रहता है। बिग बॉस के टाइम पर लोग ज़्यादा देखते हैं, ये अलग बात है, अदरवाइज मैं तो साल भर वीडियो डालता रहता हूँ। लोग अपनी सुविधा के हिसाब से देखते हैं, नहीं देखते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, नहीं करते हैं। और एक बात और बता दूं कि ज़्यादातर लोग जो मुझे देखते हैं ना वो बगैर सब्सक्राइब किए देखते हैं, क्योंकि उन्हें मुझे देखना भी है लेकिन सब्सक्राइब नहीं करना है, क्योंकि मैं क्या कि डंके की चोट पर सीधी बात करता हूँ, फालतू की पंचायत और बकवास में करता हूँ नहीं। और लोग मुझे सब्सक्राइब इसलिए नहीं करते क्योंकि लोगों को चाहिए कि उनके फेवरेट की सिर्फ तारीफ है, तारीफ है, तारीफ हो। जो तारीफ के लायक काम करेगा हम उसकी तारीफ डंके की चोट पर करेंगे। जो डे वन से फेक है, ड्रामा कर रहा है, थूक करके चाटे, ऐसे कंटेस्टेंट की कहां से तारीफ हो सकती है? ऐसा कंटेस्टेंट कौन है? जग्गा, जिसको क्या दिबांग और वो Sandeep Sikand, Sandeep Sikand was on fire. Sandeep Sikand कहिए या फिर कहिए दिबांग, ये दोनों ही जबरदस्त आग उगल रहे थे। टीना और शालीन को जो पटक पटक के धोया है, मजा आ गया। और इनके साथ में इनकी जो सखी जग्गा, आपका कौन सा प्लान है, प्लान ए या प्लान बी? आप एक बात देखिए, ये सदी की सबसे महान महिला जो too real for a reality show है, वो दो फेक लोगों को पाले बैठी है। और ये दो फेक लोग कौन है? शालीन और टीना, जिनको कि बीते कितने ही वीकेंड से salman khan, कुछ फैंस, बाहर की कॉल्स बार बार साबित कर चुके हैं कि टीना और शालीन कितने फेक है और ऐसे फेक लोगों का साथ देती है सदी की सबसे too real for reality show वाली महिला। वहीं एक कुत्ते की दुम भी हमें देखने को मिली, कौन? अर्चना गौतम। अर्चना गौतम एक्चुअली में कुत्ते की दुम है, उसे अपनी गलती कभी नहीं दिखती है। यहां पर भी वो घटिया वर्ड या फिर गाली गलौज के ऊपर मुद्दा लेकर के बैठ गई और संदीप सिकंद ने क्या धो डाला है उसको यार, जिस तरह से वो mcstan के फैंस का बोल रही थी। अगर यहां पर संदीप सिकंद एक बात और बोल देते ना कि डियर अर्चना, तुम बनना चाहती हो नेता, ये जो तुम फैंस का बोल रही हो ना, यही फैंस हैं जो कि तुम्हारे वोटर भी बन सकते हैं। एक नेता और एक अभिनेता, इन दोनों का करियर जनता डिसाइड करती है। एक अभिनेता की फिल्में फैंस हिट करवाते हैं और एक नेता को वोट पब्लिक देती है। तो जितने जरूरी एक अभिनेता के लिए फैंस होते हैं ना, उतने ही जरूरी नेता के लिए वोटर होते हैं। और ये वोटर और फैंस कोई नहीं बल्कि आम पब्लिक होती है। तो ये नल्ली सी अर्चना क्या नेता बनेगी जिससे पब्लिक की कोई कदर ही नहीं है। बाहर से बैक टू बैक फीडबैक आए जा रहे हैं। अर्चना की जो बदजुबानी, उसकी जो घटिया हरकतें हैं, उन्हें हाईलाइट किया जाता है, लेकिन ये अर्चना सुनने समझने को तैयार ही नहीं है। यहां पर भी आपने देखा एपिसोड के एंड में अलग ही विक्टिम कार्ड खेल रही है, मैं सही हूं, मैं सही हूं। मुझे लग रहा है कि इसकी पार्टी की जो मुखिया है ना, प्रियंका गांधी, उन्होंने जो एक स्लोगन दिया था लड़की हूं लड़ सकती हूं, उस स्लोगन को इसने कुछ ज्यादा ही दिल पर ले लिया है। I don't think कि इस तरह की हरकतें करके प्रियंका गांधी शायद इसको अपने पास भी खड़ा करे, बिकॉज ये अर्चना जैसे लोग साबित कर रहे हैं कि ये तो डूबेंगे ही, ये जिसके साथ खड़े होंगे उसको भी ले डूबेंगे। और कांग्रेस का जहाज तो वैसे भी डूब रहा है। और अर्चना जैसे लोगों को अगर वो पहली फुर्सत में छुट्टी कर दें, निकाल दें, तो आई थिंक ना पार्टी थोड़ा उभर सकती है, राइज कर सकती है। पार्टी में थोड़े सेंसिबल लोगों को ये लोग लेकर के आए जिन्हें मुद्दे की समझ हो, बात करने का तौर तरीका हो उनके पास। ऐसे लोगों को कांग्रेस कभी भी तवज्जो नहीं देती है। तवज्जो कैसे लोगों को देती है? अर्चना जैसे लोगों को, जैसे सलमान कहिए, दिबांग जो इतना सीनियर जर्नलिस्ट है, और दिबांग के जो अल्फाज थे ना कि अर्चना मैंने बहुत सारे पॉलिटिशियन से बात करी है, आप में पॉलिटिशियन का एक भी गुण नहीं है, आप सुनती नहीं हो, समझती नहीं हो, लोग कुएं में कूदेंगे तो आप भी कूदोगी क्या? मतलब ये कैसी नेता बनना चाहती है यार जिसे फैंस की या फिर वोटर की कोई अहमियत या कोई कदर ही नहीं है। ये क्या नेता बनेगी जिसे मतलब बात करने का तरीका ही नहीं है, हमेशा खुद को ही सही बोलती रहती है। भाई साहब ऐसे नेता बन जाएंगे तो क्षेत्र का क्या होगा आप खुद इमेजिन कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, ऐसे लपड़ झंडे से अर्चना जैसे लोगों को कोई पार्टी अगर टिकट देगी तो उस पार्टी की क्या थॉट प्रोसेस है और वो पार्टी देश का क्या कबाड़ा करेगी आप खुद इमेजिन कर सकते हैं। अर्चना जैसे लोग साबित करेंगे वो कभी नहीं सुधर सकते। कहानी का सार यह है कि ना अर्चना सुधरने वाली है और ना ही सुधरेगी टीना। टीना तो एक इतने ज्यादा मतलब डिनाइल वाले मोड में चल रही थी, जैसे कि टीना ने कुछ गलत किया ही नहीं है, सारा ब्लेम वो शालीन के ऊपर डाल रही थी। जबकि आपने देखा, मैंने देखा, हम सब ने देखा, shalin bhanot I love you. अगर मैं इस सीजन के फर्स्ट वीक की बात करूं तो आई थिंक सीजन के फर्स्ट वीक में shalin bhanot चड्डी पहन के फूल खिलाने वाले अंदाज में पूल में कूदता है और हम देखते हैं कि उस टाइम पर ये sumbul बहुत ज़्यादा पीछे पड़ी रहती थी इसके शालीन के। तभी टीना दत्ता आकर के बैठ जाती है कि शालीन तुम्हारा sumbul का कुछ चल रहा है क्या। उसी दौरान गौतम एंड शालीन में एक होड़ लग जाती है कि कौन कितनी जल्दी लड़की पटा लेता है। हमने देखा कि गौतम सौंदर्य के ऊपर डोरे डालता रहता है, शालीन भी डोरे डालता है, लेकिन फिर शालीन का टांका फिक्स हो जाता है टीना के साथ। एंड इधर शालीन और टीना साथ में अपना समय बिताते हैं, बीच में sumbul कबाब में हड्डी बनकर के आती रहती है। उसके ऊपर I think मैंने आ, कुछ कुछ होता है वाली एक थंबनेल डाली थी, अगर आपको याद हो तो। तो कितनी खूबी से मैंने वो सारी चीज़ें आपके सामने रखी थी, लेकिन अफसोस इतने व्यूज़ आए नहीं तो बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं चला। अब क्या है कि अशुद्ध अंकल या फिर ऐसे लोग बोल देंगे अरे ये फेक था वो था, तो सडनली लोग बोलेंगे हाँ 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 वो फेक था। जबकि ये सारी बातें जो आज तमाम एक्सपर्ट करेंगे या फिर कर रहे हैं या जो डिबेट करेंगे, ये सारी बातें तो आपके सामने मैंने काफी टाइम पहले ही रख दी थी कि साजिद का एलिमिनेशन पब्लिक वोटिंग से नहीं होगा। अब्दू को सिर्फ और सिर्फ ये लोग शो की टीआरपी के लिए और salman khan की जो पिक्चर आने वाली किसी का भाई किसी की जान, उसके लिए हाइप बनाने के लिए ये लोग अब्दू को रखे हुए हैं। और जिस तरह से यहाँ पर nimrit को स्पून फीड किया गया है, एक चीज तो क्लियर है, एक तो साजिद चला गया, अब्दू चला गया, शिव और स्टैन कहीं ना कहीं कॉर्नर फील करेंगे, थोड़ा सा वो इमोशनली अंदर से टूट भी जाएंगे। अब मौके का फायदा कौन उठाएगा? nimrit. जग्गा का गेम तो ऑलरेडी ऑलमोस्ट खत्म ही मान सकते हैं, जिस तरह से संदीप ने भी बोला कि जग्गा आपका गेम क्या है, मतलब डूबते हुए जहाज पे हो, आप भी डूबोगी और आपके आसपास के लोग तो डूब ही रहे हैं। तो जग्गा को थोड़ी देर के लिए पिक्चर से हटा देते हैं। हाँ, शीतल का कुछ अलग से एजेंडा हो तो हम कह नहीं सकते, लेकिन जग्गा तो कहीं से कहीं तक टॉप थ्री में आने की भी हकदार नहीं लग रही है। शालीन और टीना के साथ जग्गा का गेम भी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हम फिनिश मान सकते हैं। अर्चना जो है वो शायद वो पच्चीस लाख पच्चीस लाख की पीपड़ी बजाती रहती थी, शायद वो मनी बैग लेकर के भाग जाएगी। मुकाबला होगा स्टैन, शिव या nimrit, इनके बीच में। sumbul भी है यहां पर, लेकिन sumbul I don't think कि इतनी कोई टक्कर देने वाली है, क्योंकि sumbul जैसा कि यहां सलमान ने भी बोला कि बाहर से तुम्हारे अब्बूजान बोल गए थे तब भी तुमने उनकी नहीं सुनी, यहां पर तुम्हारे कक्का साहब आए थे तब भी तुमने घर वालों का ही सपोर्ट करा और कक्का जान की बात को एकदम सिरे से नकार दिया। तो sumbul का वजूद बिल्कुल वैसा ही है जैसा अंकित का था, और क्या पता sumbul का एलिमिनेशन भी बिल्कुल अंकित के ही अंदाज में कर दिया जाए कि चलो घर वालों बताओ कि किसका यहाँ पर कंट्रीब्यूशन कम है, सारे घर वाले मिलकर के sumbul का नाम ले लेंगे, sumbul का पत्ता कट जाएगा। तो यहाँ पर जिस तरह से nimrit को यहाँ पर salman khan ने बार बार पुश करने की कोशिश करी है कि तुम्हारे पापा आए थे, तुम्हें क्या बोला, मंडली से अलग हटो, क्या शिव को तुम ट्रॉफी दोगी। एंड इसी दौरान हमने इसका nimrit का गजब लेवल का थूक कर चाटने वाला अंदाज देखा। ये nimrit फैमिली वीक में क्या बोली थी साजिद से कि हाँ वो शिव को ट्रॉफी दे देगी, लेकिन यहाँ पर नहीं नहीं सर नहीं दूंगी। तो nimrit का जो कैरेक्टर है ना, जो पर्सनैलिटी, वो यहाँ पर रिवील हुआ है कि वो कितनी जल्दी थूक करके चाट सकती है। ये nimrit, इसको तो मैं काफी टाइम से परख चुका हूं। ये nimrit जिसके बारे में I think मैंने इसी वीक जिस एपिसोड में इसने ये कहा था ना इससे साजिद से कि वो ट्रॉफी दे देगी, उस दिन के रिव्यू में मैंने ये बात कही थी कि ये nimrit किसी को फूटी कौड़ी ना दे। इनफैक्ट इसने जब स्टार्ट में घर के अंदर प्रवेश किया था तो इसको बिग बॉस ने कैप्टन बना दिया था। उस खैरात की कैप्टनसी को भी ये जस्टिफाई करती फिरती थी और उस दिन के मेरे रिव्यू में मेरे अल्फाज यही थे कि ये nimrit जो खैरात की कैप्टनसी को भी जस्टिफाई कर गई, वो खैरात की ट्रॉफी को क्यों नहीं जस्टिफाई करेगी या फिर क्यों नहीं लेगी वो खैरात की ट्रॉफी। तो ये nimrit को पुश करने की भर भर के तैयारी कर रखी है सलमान ने और यहाँ पर वो पर्पजली ये nimrit जो कि खेलना भी नहीं चाहती अकेले, उसको जबरदस्ती में आगे पुश किए जा रहे हैं। और nimrit के पप्पा जी यानी कि ब्रिगेडियर अहलूवालिया साहब जिस दिन आए थे, उन्होंने तो कहा ही था, आप सबने देखा है, वो कह रहे थे कि बेटा मंडली से अलग हो जाओ, अकेले खेलो, इंडिविजुअल खेलो, तभी तो जस्टिफाई करेंगे। मतलब पुश करने को जस्टिफाई करवाने के लिए आप इंडिविजुअल हो जाओ। ये सारी चीज़ें आपने सबने देखी हैं कि कैसे nimrit के लिए रेड कारपेट बिछाने की तैयारी कर रहे हैं मेकर्स। अब यहाँ पर सबसे ज़्यादा मज़े की बात तो ये थी कि nimrit की कोई इंडिविजुअलिटी नहीं है, वो ग्रुप में चलती है। इसके बारे में राय किससे मांगी गई? सदी की सबसे महान महिला से, जो कि खुद भी अकेली नहीं चल रही है। जैसे ही संदीप सिकंद ने और दिबांग ने कहा कि अंकित के जाने के बाद तुम एकदम से दोस्त बन गई हो टीना की, कौन सा प्लान बी है, डी है, ए है, या कोई प्लान ही नहीं है, तो वो जग्गा जिसका खुद का कोई प्लान नहीं है, वो यहाँ nimrit के बारे में बोल रही थी कि nimrit की इंडिविजुअलिटी नहीं है, वो ग्रुप में चलती है, ऐसा वैसा। अब यहाँ पर ना nimrit के पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी और nimrit खुद को लॉयर बोलती है। एक लॉयर तो वो होता है ना जो पट से पकड़ ले यार कि हाँ ये वर्ड इसने बोल दिया, चलो इस वर्ड को मैं पकड़ के इसी को घुमा के इसी के मुंह पर फेंक के मारता हूँ। तो यहाँ पर nimrit क्या वकालत करेगी यार, वो यहाँ पर बोल सकती थी कि लुक हुज टॉकिंग, जो खुद सखी सहेली और वो भी फेक सखी सहेली की झंडली में बैठी रहती है, वो तो बोले ही ना कि मेरा कोई इंडिविजुअल थॉट प्रोसेस है या नहीं है। मैं जैसे भी आई हूँ अकेली आई हूँ, तुम्हारी तरह बाहर से दूल्हा लेकर के नहीं आई थी, तो तुम तो बात ही मत करो प्यारी बहन। लेकिन nimrit बीइंग nimrit सही टाइम पर सही बात कभी नहीं करती है nimrit, और उन्होंने पांच साल वकालत करी है। मतलब यार वकालत के पेशे को बदनाम करके रख दिया nimrit ने, क्योंकि वकील तो वही होता है ना जो सामने वाले की बातें सुन के फटाक से एक सेकंड के अंदर अपना आंसर रेडी कर ले और सामने वाले को करारा जवाब देकर के निरुत्तर कर दे। ऐसे ही तरीके से तो वकालत की जाती है या फिर बड़े-बड़े केसेस ये बड़े-बड़े वकील लड़ते हैं। तो nimrit में ना तो कोई विनिंग क्वालिटी है और ना ही कोई वकील वाली क्वालिटी है। क्वालिटी जिसके अंदर है जीतने की वो है shiv thakare, जिसके बारे में संदीप सिकंद ने आते से ही बोला शिव गणपति बप्पा मोरिया। एंड एक बात तो शायद आप भी मानेंगे, ऐसे एक नहीं कई सारे वीकेंड हो चुके हैं जहां पर जग्गा को जलील किया गया, अर्चना को जलील किया गया। और भाई साहब जलील में जलील भी कोई छोटा मोटा जलील नहीं, अबे नेक्स्ट लेवल का जलील किया जग्गा और अग्गा को कुंभ में बिछड़ी हुई बहन है, मतलब नेक्स्ट लेवल इरिटेटिंग, टीवी के स्पीकर फट जाएं इतनी ज्यादा इरिटेटिंग वॉइस है इनकी। इन्हें अपने रिव्यू में मैं तो जग्गा हग्गा बोलता ही रहता हूँ। चलो अब मुझे संदीप सिकंद को देख करके ये एहसास तो हुआ कि इस दुनिया में मैं अकेला नहीं हूँ जो जग्गा और हग्गा को काफी अच्छे तरीके से डिकोड कर चुका हूँ। संदीप सिकंद भाई तुम तो दिल जीत गए भाई साहब, ऐसा लग रहा था बोल तुम रहे हो शब्द हमारे हैं। ऐसे एक नहीं कई सारे वीकेंड हो चुके हैं जहां पर जग्गा को जलील किया गया, अर्चना को जलील किया गया, nimrit को स्पून फीड किया गया है, sumbul को स्पून फीड किया गया है। शालीन तो हर वीकेंड अपनी बेइज्जती करवा ही लेता है, लेकिन shiv thakare और एमसी को हर वीकेंड सिर्फ एप्रिसिएशन मिलता है।
और यहाँ पर जिस तरह से संदीप सिकंद और दिमाग दोनों ने ही भर भर के तारीफ करी है mcstan की, इधर mcstan की तारीफ हुई, इसके अर्चना के गुर्दे छिल गए और वो बाहर के फैंस को भी ड्रैग कर लेती है। जाहिर तौर पर अर्चना से किसी और की तारीफ जो है ना वो बर्दाश्त नहीं होती है, वो बहुत इनसिक्योर है, वो जलती है क्योंकि mcstan की चलती है। जो भी सेलिब्रिटीज आते हैं वो mcstan की तारीफ करते हैं। यहाँ पर दिबांग और ये, अ, संदीप सिकंद ये भी अप्रिशिएट करके गए हैं इसको, mcstan को, कि इसकी फैन फॉलोइंग ज़बरदस्त है, बंदा काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है, रियल है। तो जाहिर तौर पर बंदा अगर सॉर्टेड है तो उसको अप्रिशिएट करना तो बनता है। और I don't think कि यहाँ अर्चना को जलना चाहिए। इनफैक्ट अर्चना को तो ये कोशिश करनी चाहिए कि यार ये इतना अच्छा है, मैं इससे अच्छी बन के दिखाती हूँ। लेकिन नहीं, अर्चना तो अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मारने के मिशन में लगी रहती है, फिर बाद में विक्टिम कार्ड खेल लेती है। टिपिकल वही उसकी चमचा पार्टी वाली मेंटेलिटी है। उसकी पार्टी ईवीएम पर ब्लेम मारती रहती है, अपने में इंप्रूवमेंट लेकर नहीं आते हैं। सेम मेंटेलिटी अर्चना की, दुनिया भर को ब्लेम करेगी, सब गलत है, संदीप गलत है, दिबांग गलत है, सब गलत है, सही कौन है? अर्चना देवी। वाह, तभी शायद 1500 वोट मिले थे तुमको। गनीमत है कि वो 1500 वोट के लिए अपने क्षेत्र के लोगों पर ब्लेम नहीं मार दिया इसने। क्या पता ये तो सबको बोल सकती थी अरे हाँ तुमको कुछ नहीं आती समझ, मैं बताती हूँ वोट कैसे होता है। वो कुछ भी कर सकती है, क्यों? क्योंकि वो स्त्री है, और हाँ वो दलित वर्ग की स्त्री है भाई साहब। हम्म। लेकिन शिव को कहिए या एमसी को कहिए, इन्हें अप्रिसिएशन ही मिलता रहता है, इनके अंदर कोई खामियां है नहीं। ज़बरदस्ती की कोई खामी बना करके उनके ऊपर डाल दी जाए वो अलग बात है, अदरवाइज इनके गेम में कहीं कोई कमी नहीं निकाली जाती। जैसे आए थे वैसे ही अब तक चल रहे हैं। इनकी मंडली में बाहर से लोग आए हैं, ये अपनी मंडली तोड़ करके नहीं गए। mcstan थोड़ी टाइम के लिए इमोशनल हो गया था जब वो जग्गा के पास और गौतम के पास गया था, लेकिन लौट के बुद्धू वापस आए वाले फंडे के तहत वो वापस आ गया। तब से आया है तो वो मंडली छोड़ करके नहीं गया। वहीं इसको आप इसको देख लीजिए, अर्चना को या फिर ये प्रियंका को या शालिनी टीना को, ये कभी लड़ते हैं कभी दोस्त बनते हैं, लड़ते हैं दोस्त बनते हैं, फिर एक दूसरे को माँ बहन पर जाते हैं, कर्ज करते हैं, फिर लड़ते हैं, फिर एक दूसरे को छोड़ देते हैं। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि कितनी नकली और बनावट की दोस्ती है ना ये सो कॉल्ड सदी की सबसे महान महिला की। और ये जब सीजन शुरू हुआ था, इस सीजन की शुरुआत में मैंने कागज के फूल फिल्म का रेफरेंस दिया था और मुझे बहुत खुशी हुई कि यहाँ पर दिबांग ने भी शालीन और टीना के बारे में कागज के फूल, प्लास्टिक के फूल, आर्टिफिशियल, कोई खुशबू नहीं है, कोई चाम नहीं है, आप लोगों का खेल खल्लास हो रखा है। और ये सारा खेल खल्लास जो है ना वो शालीन ने खुद किया है। लोग तो कुल्हाड़ी पर पैर मारते हैं, शालीन ने तो बड़े बड़े कुल्हाड़े फरसे सब ला करके अपने पैर पर दे मारे। और जिस तरह से वो इससे टीना से बात कर रहा था कि तुम मेरी बातें मत बताओ, मैं तुम्हारी नहीं बताऊंगा, अच्छा ठीक है मैं तुम्हारे चिट्ठे खोलता हूँ, तुम मेरे खोल देना। और ये टीना कितनी दोगली है, पहले तो बोलती रही नहीं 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 नहीं, फिर जैसे ही शालीन ने बोला ना कि मैं तुम्हारे चिट्ठे खोल दूंगा तुम मेरे खोल दो, अच्छा ठीक है ठीक है, listen listen listen, you are going to start, I am not, अरे भाई साहब, जब ये शालीन और टीना खुद को डिफेंड करने के लिए उल जलूल लॉजिक देते रहते हैं, जैसे कि संदीप के सामने वो बोल रहे थे ना, संदीप का पॉइंट बहुत अच्छा था कि ऐसे तो शिव और nimrit भी दोस्त हैं, सौंदर्या या फिर अर्चना भी दोस्त हैं, या फिर स्टैन और टीना भी दोस्त हैं, लेकिन इनकी दोस्ती में वो वाली केमिस्ट्री नहीं है। और ये टीना जो कि अर्चना को बोली थी कि दोस्त तो सब होते हैं, तुम भी हो, हम तुमको लेस्बियन बोल दें क्या, दोस्ती में हक वक सब होता है, लेकिन यहाँ पर संदीप के सामने और दिबांग के सामने और सलमान के सामने टीना के मुंह में दही जम जाता है। आई सो विश कि यार यहाँ पर संदीप सिकंद ये बात बोल देता कि अपनी ये जो केमिस्ट्री या फिर जो चिपकना जो था उसे जस्टिफाई करने के लिए तुमने दूसरे लोगों को भी गलत दिखा दिया कि लेस्बियन हो, ऐसे हो, वैसे हो, शिव और nimrit भी ऐसे हैं। शिव और nimrit ने कब नंगे बदन डांस करा तुम्हारी तरह, या फिर कब nimrit ने शिव के कान में आकर के बोला I love you है। तो ये हरकतें जो टीना ने खुद करी ना, उसकी इमेज का जो कचरा हो रहा है वो उसने खुद किया है, वो खुद को ही उसने गोल्ड डिगर कही है या फिर कैरेक्टरलेस खुद उसने ही साबित किया है। अपनी ही करनी का फल मिल रहा है टीना को। ओ, या फिर ये कहें कि भाई जैसे कि लॉर्ड राजपाल यादव ने भूल भुलैया में कहा था ना, भूल भुलैया टू में, कि बेइज्जती का ही तो पैसा है। क्या पता जूजू, डॉली, राम इन सब ने मिली भगत करी हो, ये प्लान बनाया हो। और इसके बारे में तो ऑलरेडी मैंने कहा ही है ना कि भाई पब्लिसिटी पब्लिसिटी होती है, चाहे गुड हो, negative, bad, ugly, good bad ugly कुछ भी हो, पब्लिसिटी पब्लिसिटी होती है भाई साहब। और क्या पता टीना और शालीन उसी एक फिलोसफी के तहत यहाँ पर एक जो एक्टिंग या नौटंकी है ना उसे बदस्तूर जारी रखे हुए हैं। और इसका कुछ क्रेडिट जो है ना वो हमें मेकर्स को भी दे देना चाहिए, क्योंकि इस वीक ये टीना और शालीन का कुछ ज़्यादा लफड़ा हुआ नहीं था, लेकिन जैसे कि इसने संदीप सिकंद ने कहा कि आज वीकेंड है, आपकी बातचीत नहीं चल रही होगी, और लगभग लगभग ऐसी ही बातें मैंने भी अपने रिव्यू में कही है कि शालीन और टीना तो मंडे से लेकर के वेडनेसडे तक एकदम नॉर्मल रहते हैं, वीकेंड आते आते ही झगड़ा करते, फिर इनके ऊपर प्रोमो कट जाता है। तो ये सोची समझी प्लानिंग का हिस्सा है। और संदीप सिकंद एक राइटर हैं, डायरेक्टर है, प्रोड्यूसर है, तो वो अच्छे से जानते हैं कि कैसे स्क्रिप्ट होती है, क्या फ्लो होता है, कब कब क्या क्या होता है। तो संदीप सिकंद का जो नज़रिया है ना, वही नज़रिया मेरा भी है, because मैं भी स्क्रिप्टिंग और ये फिल्म मेकिंग या इन चीज़ों में रह चुका हूँ, तो मुझे अच्छे से पता है और वही नॉलेज और वही एक्सपीरियंस मैं अपने रिव्यू में डालता हूँ। लेकिन लोगों को क्या है ना कि कड़वी सच्चाई देखना पसंद नहीं है। लोगों को क्या है कि बस शेरनी शेरनी बोलते रहो। लोगों को क्या है ना कि बस ख्याली पुलाव वाली दुनिया में रहना है, वोटिंग ट्रेंड, इसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया। आप खुद सोचिए भाई साहब, सृजिता जिसका कोई गेम नहीं था उसका कितने भी वोट दे देते उसका जाना पक्का था। अब्दु और साजिद इनका 15 जनवरी तक का ही कॉन्ट्रैक्ट था, बट वो जो एपिसोड जो कि 15 जनवरी को आए उसकी शूटिंग होगी फ्राइडे सैटरडे, तो उस डेट तक का ये लोग कॉन्ट्रैक्ट बना करके चलते हैं। और साजिद की फिल्म शुरू होने वाली है, अब्दु के ऑलरेडी कई सारे प्रोजेक्ट हैं, प्लस उसको भी किसी का भाई किसी की जान में अपने हिस्से की डबिंग पैचवर्क जो भी है, और फिर salman khan तो अब्दु को यूज करेगा ही ना पिक्चर के प्रमोशन के लिए। सो इट्स ऑल बिजनेस, और ये बिजनेस वाला पॉइंट ऑफ व्यू है ना, ये आपको समझ में आना चाहिए। अगर आप एक बार ये चीज़ें समझ जाएंगे तो शायद आप इमोशनल फूल बनने से बच जाएं, बिकॉज हमारी बॉलीवुड इंडस्ट्री कहिए या फिर टीवी फिल्म इंडस्ट्री, यहाँ इमोशंस बेचे जाते हैं। अगर आप मेकर्स के इस बिजनेस को नहीं समझ रहे हैं then you are an emotional fool. और अगर आप एक इमोशनल फूल हैं तो अशुद्ध अंकल कहिए, दोस्तों दोस्तों कहिए, या फिर कलर्स, या फिर जो भी सोनी की रियलिटी शो या जी टीवी या फिर कोई सा भी टीवी या चैनल हो, उनका टारगेट ऑडियंस आप बन जाते हो। जैसे सोनी वालों ने, I think Sony नहीं, स्टार भारत वालों ने मिक्का दी वोटी करके शो लाए थे, का क्या हुआ उसमें, ये जो लड़की थी आकांक्षा, ये पहले से लिव इन पार्टनर थी मिक्का की, उसके बारे में मैंने काफ़ी टाइम पहले ही एक वीडियो डाल दिया था कि भैया ये इससे शादी करेगी, उससे शादी हुई, शादी होने के बाद बाहर आकर वो बोलती है नहीं नहीं हम तो एज ए फ्रेंड है, कोई शादी वादी कुछ नहीं। तो कैसी ये पब्लिक को बेवकूफ़ बनाया जाता है रियलिटी शो में। ये जो रियलिटी शो की हकीकत है ना, ये आपके सामने मैं लेकर के आता हूँ। मैं आपको अवेयर करना चाहता हूँ, आपको जगाना चाहता हूँ, क्योंकि आप यानी जनता जनार्दन, और ये आप ही हो जो कि एक नल्ले से या नए नवेले एक्टर को सेलिब्रिटी, बहुत बड़ा सुपरस्टार बना देते हो। तो अपनी पावर को पता नहीं आप कब रियलाइज करेंगे यार। मतलब कोई भी उठ करके आता है, आपको हाँक देता है वोटिंग ट्रेंड में, आप लग जाते हो, आपको लगता है कि आपके वोट से फर्क पड़ने वाला है। आप एक बात सोचिए, आप खुद एक बात सोचिए, अगर किसी भी ऐप या फिर सिस्टम पर वोटिंग ऑथेंटिक होगी, जेन्युइन होगी, तो आपको एक से ज़्यादा वोट वो करने नहीं देगा, लेकिन वोट पर मल्टीपल वोट्स आप कर सकते हैं। मतलब यहीं पर समझ में आ जाता है कि वोटिंग की कहीं कोई अहमियत नहीं है। अगर वोटिंग के लिए मेकर सीरियस होते तो एक यूजर आईडी या फिर एक मोबाइल डिवाइस पर सिर्फ एक ही वोट अलाउड होता, लेकिन यहाँ तो मल्टीपल वोट्स है। मल्टीपल वोट्स का मतलब ही है कि आप भर भर के वोट करो, आपका डेटा कंज्यूम होगा, आपका टाइम वेस्ट होगा, आपका पैसा बर्बाद होगा। आपको ये चीज़ें करनी है तो करते रहो। ऑन टॉप ऑफ it आप लोगों को सुपर चैट भी दोगे जाकर के, मेंबरशिप भी दोगे जाकर के, भाई साहब उसके बाद आप उठ करके बोल दोगे कि पेट्रोल महंगा हो गया, देश में महंगाई हो गई। तो मतलब सारी चीज़ें इंटरकनेक्टेड हैं। अब ये सारी चीज़ें मेरे साथ साथ I am sure आप भी जानते होंगे, आप भी देखते होंगे, आपने ये चीज़ें प्रैक्टिकल लाइफ में अनुभव की होंगी। लेकिन जब आप इमोशंस में आ जाते हैं ना, तो फिर आप इमोशनल फूल बन जाते हैं, और जब आप इमोशनल फूल बन जाते हैं तो आपकी बुद्धि, आपका लॉजिक, आपका आईक्यू, आपका कॉमन सेंस सब घास चरने चला जाता है। और मैं चाहता हूं कि आप किसी भी कीमत पर अपनी बुद्धि या अपने कॉमन सेंस का उपयोग करना ना छोड़ें। आप किसी का भी वोटिंग ट्रेंड का वीडियो देखते हैं तो क्या आप सोचते हैं कि यार पिछले वीक तो वोटिंग लाइन बंद थी, यार पिछले वीक तो कोई एलिमिनेशन हुआ नहीं, वोटिंग का फायदा क्या रहा? कभी इस तरह के कोई सवाल जवाब उन वोटिंग ट्रेंड एक्सपर्ट से नहीं पूछे जाते होंगे। अगर इस तरह के सवाल जवाब किए जाते हैं ना, तो I am sure वो वोटिंग ट्रेंड के वीडियो आना बंद हो जाते हैं। लेकिन लोग ऐसा करेंगे नहीं, लोग ऐसे फेक वीडियो बनाने वालों को मिलियंस में व्यूज देंगे, सब्सक्राइब करेंगे और फिर खड़े हो जाएंगे, अरे यार देश में कुछ अच्छा नहीं हो रहा है। मुझे बहुत हंसी आती है जब कई सारे लोग उठ करके अनएम्प्लॉयमेंट, जीडीपी के ऊपर ज्ञान देने लगते हैं, ईवीएम हैक, ईवीएम हैक की वो पीपड़ी बजाते रहते हैं, और यही लोग फिर वोटिंग ट्रेंड पर यकीन भी कर लेते हैं। तो इन लोगों में कितनी बुद्धि होगी, कितना इनका आईक्यू होगा, वो समझ में आ रहा होगा। मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बताता हूं, चूंकि मैं वीडियो डालता रहता हूं, सोशल मीडिया पर भी रहता हूं, मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, ऐसे बहुत सारे लोग जिनके अकाउंट में घुस करके मैं देखता हूं कि वो किसके चैनल पर जाके देखते हैं, क्योंकि उन्होंने किस किस को सब्सक्राइब किया वो दिख जाता कई बार। ऐसे बहुत सारे बुद्धिजीवी हैं जो अशुद्ध अंकल को देखते हैं, वो वोटिंग ट्रेंड एक्सपर्ट को देखते रहते हैं, फिर वही लोग आकर के बोलते हैं अबे DSK महंगाई के ऊपर, जीडीपी के ऊपर भी तो वीडियो बना दे। मुझे बहुत हंसी आती है यार, जब तुम नल्ले से फेक वोटिंग ट्रेंड को सच मानते हो तो तुम में कितनी बुद्धि होगी ये मैं अच्छे से समझ सकता हूँ। इसलिए मेरा नम्र निवेदन है कि ये जो साजिद का या जो अब्दू का जो प्री प्लान एलिमिनेशन हुआ ना, इसमें आप इमोशनल फूल मत बनिए। साजिद को भी पहले से पता था और यहाँ पर तो शिव ने बोल ही दिया ना कि उसे एक दिन पहले से पता था कि अब्दू जाने वाला है, और nimrit को भी अब यहाँ पर वो चीज़ों को रिकलेक्ट कर रही है तो उसे रियलाइज हो रहा है कि हाँ यार अब्दू ने कुछ बातें छोड़कर जाने की बात कही थी। तो यहाँ पर पता सबको सब है, लेकिन दिखावे की एक्टिंग कर रहे हैं। जैसे कि साजिद जो बड़ी एक्टिंग करा रहे यार मेरे को लग रहा था कि ऐसा होगा, ओ इतनी जल्दी हो जाएगा मेरे को पता नहीं था, ओ हो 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 भाई बात तो ऐसे कर रहा है जैसे साजिद खान पूरा एक महीने और रुकने वाला है, जबकि वो भी कल के एपिसोड में निकल जाएगा। सब कुछ प्री प्लान है भाई साहब, आप इमोशनल हो जाते हैं इसलिए आपके आंसू निकल आते हैं। मैं प्रैक्टिकल तरीके से देखता हूं इसलिए मेरे आंसू नहीं निकलते, और ऐसे ये फेक और स्क्रिप्टेड शो के ऊपर मैं अपने आंसू बर्बाद करना भी नहीं चाहता हूं। सीधी बात, नो बकवास। अब आपका क्या रिएक्शन है साजिद के और अब्दू के ये प्री प्लान एलिमिनेशन के ड्रामे के बारे में, कमेंट करके अवश्य बताएं। जिस तरह से निम्मो को पुश करने की कोशिश की जा रही है और जिस तरह से शालीन और टीना की जो मतलब वही पुरानी घिसी पिटी स्टोरी, मतलब डेड बॉडी को ड्रैग करने की बार बार कोशिश करें मेकर्स, जबकि यार शालीन और टीना से पब्लिक पक चुकी है। यहाँ पर शालीन टीना के साथ साथ sumbul का भी वही जब उसके अब्बू जान आए थे वो वाले क्लिप दिखाए जा रहे हैं, यहाँ पर वो बातें बताई जा रही है। मतलब ये सब क्या जरूरत थी यार, सीधा मुद्दे पर आ सकते थे, लेकिन नहीं, लेकिन नहीं, यहाँ पर तो पब्लिक को पकाया जाएगा। उसके बाद रॉन देवू विथ सिमी ग्रेवाल एंड salman khan, salman khan किस किस को लेकर के जाना चाहेंगे बिग बॉस में, ये सब फालतू एक्टिविटी थी। मुझे सिर्फ वो संदीप का और दिबांग वाला ही सेगमेंट काफ़ी अच्छा लगा। उसके अलावा तो इस एपिसोड में वो कौन किसके बगैर जीरो है, मतलब शालीन और टीना इन्हीं के सबसे ज़्यादा नाम लिए। कुछ एक आई थिंक शिव ने सबसे अच्छा नाम लिया था कि सौंदर्य अर्चना के बगैर जीरो है, और संदीप सिकंद ने भी बोला था कि हाँ भाई ये सबसे अच्छी बात है, ये सबसे बढ़िया यहाँ पर उसने रीजन भी दिया था। तो ज़्यादातर लोगों ने भेड़ चाल में ही इसका शालीन और टीना का नाम दिया था, शिव ने अलग नाम दिया था, वो सबसे अलग इसीलिए दिखता है। और इसीलिए यहाँ पर संदीप सिकंद कहिए या फिर सलमान या फिर दिबांग, उनकी बॉडी लैंग्वेज से लग रहा था कि वो शिव से काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस है। अब आपको ये चीज़ महसूस हुई या नहीं कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक अवश्य कीजिएगा और कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब यदि आपने नहीं किया तो। आपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.